और रूस ukraine जंग से जुड़े एक और बड़ी खबर आ रही है. कुछ रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया है कि रूस ukraine समेत 8 देशों पर परमाणु मिसाइल या फिर परमाणु बम से हमला कर सकता है. खबर के मुताबिक रूस के रोस्तोव शहर में पुतिन की बहुत बड़ी परमाणु मीटिंग हुई है, जिसमें रूस के 5 टॉप जनरल और रूस के स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन के चीफ कमांडर जनरल भी शामिल हुए हैं. खबरों में यह दावा किया गया है कि पुतिन ने परमाणु जंग के लिए पूरी तरह से तैयार रहने के लिए अपने जनरल्स को बोल दिया है. अब ऐसे हालात में सवाल उठता है कि जब रूस ukraine को जंग में हराने का दावा कर रहा है तो फिर पुतिन परमाणु जंग क्यों करना चाह रहे हैं? क्या पुतिन को नेटो और पश्चिमी देशों की किसी गहरी साजिश की भनक लग गई है, जिसकी वजह से पुतिन ने 17 महीनों की सबसे बड़ी परमाणु मीटिंग की है?
17 महीने की सबसे खौफनाक परमाणु मीटिंग। ukraine और नाटो इसी भुलावे और गलतफहमी में जंग कर रहे हैं कि 17 महीने की जंग के बाद पुतिन का रूस युद्ध हार जाएगा और कमजोर रूस पर ukraine और नाटो के 31 देश मिलकर कब्जा कर लेंगे। लेकिन ये कोई नहीं जानता है कि पुतिन का जंगी दिमाग क्या प्लान बना चुका है। पश्चिमी देशों के कुछ खुफिया एजेंटों ने साफ चेतावनी दे दी है कि पुतिन का रूस कम से कम नाटो और पश्चिम के 8 देशों पर भयानक परमाणु हमला करने की खौफनाक तैयारी कर चुका है। 8 देशों पर होगा परमाणु हमला। हम आपको आगे बताएंगे कि पुतिन ने नाटो और यूरोप के किन किन देशों पर हमला करने का प्लान बनाया है। हम आपको यह भी बताएंगे कि रूस की परमाणु मिसाइलें, परमाणु बम और परमाणु पनडुब्बियां कहां कहां से हमला कर सकती हैं। उससे पहले जरा पुतिन का यह वीडियो गौर से देख लीजिए, जहां राष्ट्रपति पुतिन रूस के रोस्तोव में मीटिंग करने जा रहे हैं। पुतिन के साथ ukraine में चल रहे रूस के स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन के chief commander general Valery Gerasimov साफ देखे जा सकते हैं। पश्चिमी मीडिया का दावा है कि 17 महीने से ज्यादा की जंग में ऐसा पहली बार है कि पुतिन ने युद्ध के commander in chief general Valery Gerasimov और टॉप 5 जनरलों से परमाणु मीटिंग की है। दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने अब जंग को जल्द से जल्द खत्म करने का इरादा कर लिया है। या तो पुतिन के परमाणु तैयारियों से जंग रुक जाएगी या फिर दुनिया मानव इतिहास की सबसे खौफनाक जंगी त्रासदी देखेगी।
Putin की परमाणु जंग शुरू। अब सवाल उठता है कि आखिर पुतिन ने अचानक ukraine के साथ साथ 8 देशों पर परमाणु हमला करने के तेवर क्यों दिखाने शुरू कर दिए हैं। डिफेंस एक्सपर्ट्स इसके पीछे की कई वजह बता रहे हैं। पहला ये, ukraine के दावों के मुताबिक 17 महीने से ज्यादा की जंग में रूस के 2,58,000 से ज्यादा सैनिक मारे जा चुके हैं। दूसरा ये है, रूस अब तक ukraine पर 12,000 से ज्यादा मिसाइल हमले कर चुका है। इसके अलावा जंग में रूस के 5,000 से ज्यादा टैंक तबाह हो चुके हैं, जबकि रूस के 320 के करीब बेहतरीन फाइटर जेट युद्ध में बर्बाद हुए हैं। इतना भयानक नुकसान उठाने के बावजूद अभी भी रूस को लग रहा है कि युद्ध दिसंबर 2024 तक चल सकता है। ऐसे हालात में रूस के पास दो ही रास्ते हैं, या तो एक साल तक और युद्ध करो या फिर जंग को खत्म करने के लिए परमाणु जंग शुरू कर दो। हम आपको पश्चिमी देशों के दावे और खुफिया रिपोर्टों के मुताबिक बताने जा रहे हैं कि रूस के रोस्तोव शहर में हुई पुतिन की परमाणु मीटिंग की कौन कौन सी जानकारी जानबूझकर रूस ने लीक करवाई है, ताकि नाटो में शामिल अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, जर्मनी जैसे देश रूस पर बड़ा हमला करने से पहले 100 बार सोचें। लीक हुई जानकारी के मुताबिक राष्ट्रपति पुतिन ने chief commander general Valery Gerasimov से परमाणु जंग के लिए पूरी तरह से तैयार रहने के लिए बोल दिया है। खबर के मुताबिक पुतिन ने नई और पुरानी परमाणु मिसाइलों की सभी लिस्टों की एक बार फिर से समीक्षा की है, ताकि हमले के वक्त किसी तरह की कोई परमाणु चूक ना हो। खबर यह भी लीक हुई है कि पुतिन ने अपने चीफ कमांडर समेत 5 टॉप जनरलों को कह दिया है कि रूस परमाणु जंग से अब जंग जीत पाएगा, इसीलिए रूस की सभी परमाणु ब्रिगेड और ऑपरेशन फुल एक्टिव कर दो। खबर तो यहां तक आ रही है कि मीटिंग में यह चर्चा हुई है कि किस देश के खिलाफ कितनी परमाणु बम या मिसाइलों से हमला करने की जरूरत पड़ेगी।
Если говорить про СВО, то у нас 90% на это все продукция наша, которая там задействована. Танки Т-90 «Прорыв», ракетные комплексы «Искандер», гиперзвуковые авиационные ракетные комплексы «Кинжал», вертолеты К-52, Ми-28, Су-57, Су-35. Вся эта техника себя великолепно зарекомендовала на сегодняшних боевых действиях. И мы все объемы, которые сегодня требуются для Министерства обороны, мы полностью.
इधर बेलारूस में रूस के एक टॉप जनरल एक हफ्ते पहले ही पहुंच चुके हैं। राष्ट्रपति पुतिन और बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको परमाणु बमों की तैनाती को लेकर दुनिया को खुल्लम खुल्ला बता चुके हैं। बेलारूस ही रूस के लिए ukraine और नाटो के खिलाफ मास्टर स्ट्रोक साबित होने जा रहा है। बेलारूस से ही ukraine, पोलैंड, लिथुआनिया पर रूस सबसे पहले परमाणु हमला करेगा।
I musimy mieć świadomość tego, że liczba tych prowokacji będzie rosła. Rozmawialiśmy o tym z panem prezydentem wcześniej. Jest to obserwowane na terytorium Litwy. Wiem również, że jest obserwowane na terytorium Łotwy. I widzimy to także u nas. Tak się będzie właśnie działo. Na tym polegają prowokacje, na tym polegają intrygi, knucie ze strony Łukaszenki, Putina i na tym polegają działania operacyjne po ich stronie.
इस वक्त ukraine रूस के हाथों बुरी तरह से मारा जा रहा है. पूर्वी ukraine के 35% इलाके पर रूस का कब्जा हो चुका है, जबकि दक्षिणी ukraine का 20% इलाका रूस ukraine से छीन चुका है. लेकिन अब रूस को लगता है कि ukraine के साथ साथ 8 देशों पर परमाणु हमला करने का समय आ चुका है. जरा देख लीजिए वो कौन कौन से 8 देश हैं जिन पर रूस परमाणु हमला करना चाहता है. सबसे पहले आता है ukraine, जिस पर रूस हमला करना चाहता है. ukraine ही ज़ापोरिज़िया परमाणु प्लांट पर खतरा दिखाते हुए नाटो और अमेरिका को रूस के खिलाफ युद्ध करने के लिए मजबूर कर रहा है. इसीलिए रूस सबसे पहले ukraine पर एटमी हमला करना चाहता है. दूसरा देश है ब्रिटेन, जो ukraine के समर्थन में पूरी दुनिया से हथियार ukraine पहुंचाने में मदद कर रहा है. ब्रिटेन ही वो देश है जिसे रूस अपना सबसे कट्टर दुश्मन मानता है. तीसरा देश फ्रांस है, जिसने ukraine की सैन्य मदद करके रूस को बुरी तरह से नाराज किया है. रूस फ्रांस पर भी परमाणु हमला कर सकता है. जबकि चौथा जर्मनी है, जो पुतिन की परमाणु हमले की लिस्ट में टॉप देशों में शामिल हो चुका है. वहीं नाटो की कठपुतली बन चुका पोलैंड पुतिन की परमाणु मिसाइलों के हमले से किसी भी कीमत पर बच नहीं पाएगा. पोलैंड की परमाणु तबाही रूस के हाथों निश्चित हो चुकी है। जबकि नाटो देश लातविया का खुलेआम रूस को दुश्मन नंबर 1 कहना पुतिन को जबरदस्त गुस्सा दिला चुका है. लातविया पर भी रूस परमाणु हमले की तैयारी में है. वहीं अमेरिका पर रूस इसलिए भीषण परमाणु हमला करना चाहता है क्योंकि अमेरिका ही रूस के परमाणु हमले का जवाब सबसे घातक तरीके से दे सकता है। जबकि लिथुआनिया पर रूस का परमाणु हमला इसलिए भी जरूरी है क्योंकि नाटो की सेना वहां पहुंचनी शुरू हो चुकी है और रूस के लिए सीधा खतरा लिथुआनिया बन चुका है।
Страны-члены НАТО продолжают наращивать и модернизировать свои наступательные потенциалы, предпринимают попытки перенести военное противостояние в космическое и информационное пространство, использовать военные и невоенные средства давления. Причем все это происходит на фоне разрушения системы контроля над вооружениями. США стремятся в том числе переформатировать под себя сложившуюся в Азиатско-Тихоокеанском регионе систему межгосударственного взаимодействия.
Putin की परमाणु हमले की तैयारियों पर पूरी दुनिया की नजर है। खास तौर पर अमेरिका चौबीसों घंटे रूस की परमाणु मिसाइलों की पोजीशन और लोकेशन पर नजरें गड़ाए हुए है। ताजा सैटेलाइट तस्वीरों से इस बात का पता चला है कि रूस बेलारूस के किस जगह पर अपने परमाणु हथियारों को छिपा रहा है। दुनिया भर के परमाणु हथियारों पर नजर रखने वाली संस्था फेडरेशन ऑफ अमेरिकन साइंटिस्ट ने बताया है कि नई सैटेलाइट तस्वीरों से पता चला है कि बेलारूस के ओसीपोविची शहर के पास एक हथियार डिपो में दोहरी बाड़ वाली सुरक्षा परिधि का निर्माण कार्य चल रहा है, जहां रूस के परमाणु बम या मिसाइलें हो सकती हैं। हम आपको बता दें कि रूस के पास कुल 400 परमाणु हथियारों से लैस इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलें हैं। इन मिसाइलों में कुल 1185 परमाणु वॉरहेड को तैनात किया जा सकता है। इसके अलावा रूस परमाणु हथियारों से लैस 10 परमाणु शक्ति संचालित पनडुब्बियों को ऑपरेट करता है। इन पनडुब्बियों में 800 परमाणु वॉरहेड को तैनात किया जा सकता है। वहीं रूस के पास 60 से 70 परमाणु बम वर्षक विमान भी हैं, जो दुनिया में कहीं भी हवा के जरिए परमाणु हमला कर सकते हैं। अमेरिका के पास 5428 परमाणु वॉरहेड्स हैं, जिनमें से 1644 हमेशा हमले के लिए तैयार रहते हैं। वहीं 2022 की एक रिपोर्ट के अनुसार रूस के पास 5977 परमाणु वॉरहेड हैं। इनमें से 1500 परमाणु वॉरहेड को रिटायर किया जा चुका है। हालांकि इनका दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है। रूस ने 2889 परमाणु वॉरहेड को रिजर्व रखा है। खबरों के मुताबिक रूस ने 1588 परमाणु वॉरहेड को हमले के लिए तैनात रखा है। हमले के लिए तैनात परमाणु वॉरहेड में 812 जमीन से हमला करने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों में लगाए गए हैं। 556 परमाणु वॉरहेड को पनडुब्बी से लॉन्च किए जाने वाली बैलिस्टिक मिसाइलों में लगाया गया है। इसके अलावा 200 परमाणु वॉरहेड को हैवी बॉम्बर बेस पर तैनात किया गया है। अब आप ये भी जान लीजिए कि अगर रूस यूक्रेन अमेरिका समेत 8 देशों पर परमाणु हमला करता है तो उससे इन देशों का क्या होगा। जानकारी के मुताबिक रूस परमाणु हमला करके यूक्रेन का 6,03,700 वर्ग किलोमीटर इलाका तबाह कर देगा। वहीं ब्रिटेन को कट्टर दुश्मन मानने वाला रूस ब्रिटेन के 2,09,331 वर्ग किलोमीटर एरिया को बर्बाद कर सकता है। अगर रूस ने दर्जनों परमाणु मिसाइलें फ्रांस पर दागी तो यकीन मानिए फ्रांस का 5,51,695 वर्ग किलोमीटर इलाका भस्म हो जाएगा।
जबकि जर्मनी रूस के परमाणु हमले में अपना 3,57,021 वर्ग किलोमीटर इलाका खो सकता है। और बात पोलैंड की करें तो रूस पोलैंड के 3,12,679 वर्ग किलोमीटर को पूरी तरह से जलाकर राख कर देगा। नाटो देश लातविया पर रूस की परमाणु मिसाइलें बहुत घातक साबित होंगी। उसका 64,589 वर्ग किलोमीटर इलाका बर्बाद हो जाएगा। वहीं अमेरिका का 98,26,675 वर्ग किलोमीटर का इलाका है। रूस यहां पर परमाणु धमाके करके आधा अमेरिका परमाणु आग में जला सकता है। आठवां देश लिथुआनिया होगा, जिसका 65,300 वर्ग किलोमीटर इलाका रूस की परमाणु मिसाइलों के हमले के सामने जलकर राख हो जाएगा। दुनिया भर के डिफेंस एक्सपर्ट्स का साफ कहना है कि रूस की परमाणु पावर बेमिसाल है। हम आपको रूस की फायर पावर की एक और तस्वीर दिखाते हैं। TOS-1A जैसे रॉकेट सिस्टम यूक्रेनी सैनिकों के शरीर जलाकर कोयला बना रहे हैं। हालात ये हैं कि लगभग 4 किलोमीटर तक मार करने वाला TOS-1A rocket system यूक्रेनी सैनिकों को खाइयों और बंकरों में जलाकर मार रहा है। रूस ने ukraine पर 5 फ्रंट वॉर शुरू कर दिया है, यानी ukraine के ऊपर 5 मोर्चों पर एक साथ हमला। 4 जून से लेकर अब तक ukraine रूस के कब्जे वाले ज़ापोरिजिया में एक भी बड़ा मोर्चा नहीं जीत पाया है। महज छोटे मोटे मिलाकर 8 गांव पर ukraine कब्जे का दावा कर रहा है। पश्चिमी मीडिया के तमाम प्रोपेगेंडा के बावजूद जंग में ukraine जीत नहीं रहा, बल्कि हार की कगार पर पहुंच चुका है। लेकिन उसके बावजूद राष्ट्रपति zelensky दावा कर रहे हैं कि वो पूर्वी ukraine में जंग जीत रहे हैं और रूस के हमलों को नाकाम कर रहे हैं। इन्हीं प्रोपेगेंडा को देखते हुए रूस ने अब फुल एंड फाइनल वॉर का फैसला किया है, जिसकी वजह से नाटो के 8 देश घबराए हुए हैं। पुतिन की परमाणु जंग शुरू। खबरें जो भी सामने आ रही हैं वो बेहद भयानक है। रूस की परमाणु धमकी अगर सफल हुई तो जंग रुक जाएगी, और अगर रूस की परमाणु तैयारी के खिलाफ नाटो और अमेरिका आगे बढ़ते हैं तो फिर रूस खुद को तबाह करते हुए दुनिया के 8 बेहद ताकतवर देशों को परमाणु हमले में पूरी तरह से दुनिया के नक्शे से मिटा देगा।